नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
दोस्तों, इस वीडियो में हम हरियाणा राज्य का स्पेशल करंट अफेयर कवर करने वाले हैं और सितंबर 2021 से लेकर मई 2022 तक का ये अपडेटेड डाटा है जिसे कि आप यहाँ देख रहे हैं। पहला बुलेट पॉइंट आपके सामने ये दिखाई दे रहा है। ये सब बुलेट पॉइंट्स में ही दिया हुआ है ताकि आपको रिवीजन करने में सुविधा हो, क्योंकि जब पैराग्राफ होते हैं, कुछ जो करंट अफेयर के फैक्ट हैं वो पैराग्राफ में भी है, लेकिन ज़्यादा नहीं, ज़्यादातर ऐसे ही आपको दिखाई देंगे। इसमें रिवाइज करना आसान होता है। तो देखिए, हाल ही में हरियाणा पुलिस महानिदेशक, मतलब हरियाणा के पुलिस महानिदेशक प्रशांत कुमार अग्रवाल जी, इन्होंने हरियाणा पुलिस वेब पोर्टल पर ई श्रद्धांजलि नाम का प्लेटफॉर्म शुरू किया है। ई श्रद्धांजलि, इसका संबंध पुलिस डिपार्टमेंट से। इसके बाद दूसरा फैक्ट आपसे ये कह रहा है कि एकीकृत जल संसाधन प्रबंधन और क्षमता निर्माण। जल संसाधन का प्रबंधन करना आवश्यक होता है क्योंकि जो जल हमें प्रकृति के द्वारा प्राप्त होता है उसको अगर हम संरक्षित नहीं रखेंगे और वाटर लेवल को रिचार्ज करने की अपनी ओर से कोशिश नहीं करेंगे, क्योंकि हमने डिस्टर्बेंस उसमें खुद ही पैदा किया है, तो निश्चित रूप से भूमिगत जल का स्तर क्रमशः नीचे गिरता जाएगा, जैसा कि हरियाणा में हो रहा है कई जगहों पे, और ये बाद में चिंताजनक हो जाएगा। अभी भी चिंताजनक है, लेकिन बाद में ये एकदम से सिर पर आ जाएगी मुसीबत, तो इसका निवारण करना अनिवार्य है। तो यहाँ सरकार के तो अपने प्रयास ही हैं, लेकिन हरियाणा राज्य ने इसराइल के साथ हाथ मिला लिया है और एक संयुक्त घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए। मतलब ये है कि इसराइल अब इसमें सपोर्ट करेगा। इसके बाद आप देखें कि हरियाणा में गुरुग्राम जो जगह है, मतलब गुरुग्राम इसका पहले नाम गुड़गांव था, आप अभी भी उसी नाम से जानते हैं। तो विश्व की सबसे बड़ी ग्लोबल सिटी यहाँ पर बनेगी और ये करीब एक हज़ार एकड़ ज़मीन में बनेगी। इसका दायरा आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं, एक हज़ार एकड़ बहुत ज़्यादा ज़मीन होती है, तो इतने में इसको डेवलप किया जाएगा। और ये जो ग्लोबल सिटी है ना, ये बिल्कुल दुबई और सिंगापुर वाली जो एकदम चमकदार सिटीज़ हैं, ग्लोबल सिटीज़ हैं, बिल्कुल उसी तर्ज पे बनेगी और उनसे कहीं ज़्यादा बड़ी होगी। इसके बाद यहाँ आप देख रहे हैं अगले फैक्ट को, तो कैप्टन अभिलाषा बराक जी का नाम है और ये भारत की पहली महिला है, हरियाणा राज्य से संबंधित है, जिन्हें कि कॉम्बैट एविएटर के तौर पे आर्मी में शामिल किया गया है। हिसार का गांव है बाडोपट्टी। ये जो बाडोपट्टी गांव है ये कहाँ पड़ेगा? ये हिसार डिस्ट्रिक्ट में पड़ेगा हरियाणा राज्य के। और यहाँ पर राष्ट्रीय आपदा मोचन बल यानी जो एनडीआरएफ है, आपदा के समय ये देवदूत बनकर पहुँचते हैं और हर जगह ये जान माल की रक्षा करते हैं अपनी जान पर खेल कर। तो इस आपदा मोचन बल की जो बटालियन है इसका ऑफिस खोला जाएगा और हरियाणा में ये पहला एनडीआरएफ केंद्र होगा जो कि यहाँ आवश्यक भी था। तो ये खुलेगा कहाँ पे? हिसार का गाँव है बाडोपट्टी, वहाँ पे।
इसके बाद अब चरखी दादरी की चर्चा क्यों हो रही है? तो चरखी दादरी के निवासी हैं अमित शर्मा और इन्हें इसरो में एंट्री मिल गई है। मतलब इसरो में वैज्ञानिक के पद पे ये नियुक्त हो गए हैं, जो कि अपने आप में एक गौरवशाली बात है। एक अविस्मरणीय संस्था से जुड़ना ये अपने आप में गौरव का विषय है, निश्चित रूप से है। ठीक, तो अमित कुमार जी मतलब अमित कुमार शर्मा जी जो हैं इसमें जुड़े हैं। इसके बाद आप अगले तथ्य को देखिए, मणिपुर के इम्फाल में आयोजित बारहवीं hockey India sub junior national महिला हॉकी चैंपियनशिप, इसमें हरियाणा ने झारखंड की टीम को हरा दिया। ये राज्यों के बीच में हो रहा था, तो झारखंड की टीम को इसमें हरियाणा राज्य ने हरा दिया और चैंपियन का खिताब जीत लिया। मतलब फाइनल जो हो रहा था उसमें दो टीमों के बीच में फाइनल था, तो झारखंड हारा और हरियाणा जीता। इसके बाद अगले तथ्य को देखिए, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है माउंट किलिमंजारो, इसका नाम आप जान, जानते होंगे। इसको सबसे कम उम्र में पहले भारतीय के रूप में फतह करने के बाद हरियाणा के सोनीपत जिले के गांव मंडीटू के नीतीश दहिया ने, इन्होंने पहले क्या किया, किलिमंजारो को फतह किया, मतलब उस पर चढ़े, और उसके बाद दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट को भी फतह कर लिया है इन्होंने। ये बहुत बड़ी बात है, और वहाँ तिरंगा फहरा दिया है। तो एवरेस्ट जो है वो दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है, वहाँ भी इन्होंने फतह हासिल कर ली। अब यहाँ देखिए, कहा गया कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी, इन्होंने इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की संयुक्त आयुक्त अमनप्रीत को दिल्ली की शान अवार्ड से सम्मानित किया है। पूछा जा सकता है कि दिल्ली की शान अवार्ड किसको दिया गया है, तो इसमें आप नाम याद रखेंगे, इनका नाम है अमनप्रीत। इसके बाद यहाँ देखें, तुर्की के इस्तांबुल में आयोजित महिला विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप में हरियाणा की मनीषा गौंड, इन्होंने, माफ कीजिए, मनीषा मौड़, इन्होंने सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में कांस्य पदक जीता है। ठीक है, मनीषा जी जो है इन्होंने सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में कांस्य जीता है। तो ये हरियाणा राज्य से संबंधित है और ये प्रतियोगिता हुई पे, हुई कहाँ पे थी? तो तुर्की में इसका आयोजन हुआ था, इस्तांबुल में। कैथल की डॉक्टर पायल छाबड़ा है, इन्होंने भारतीय सेना में मेजर की कमान संभाली है, जो कि महिला सशक्तिकरण का एक जीता जागता नमूना है। हरियाणा में बहुत जल्द पशुओं के उपचार के लिए जीपीएस से लैस 200 मोबाइल वैन चलाई जाएंगी, क्योंकि पशुओं का उपचार एक जगह पर टिक कर नहीं हो सकता है। पशु चलायमान होते हैं, अगर वो घरेलू नहीं है, घुमंतु हैं, तो वो चलायमान होते हैं, और जहां इन्हें मदद की आवश्यकता है वहीं तत्काल अगर ऐड दी जाए तो ये बच सकते हैं। ठीक है, और ज़्यादातर पशु जो है वो दुर्घटनाओं के शिकार होते हैं, प्रायः सड़क दुर्घटनाएं होती हैं। अब यहाँ आप देखें, हरियाणा के सूचना जनसंपर्क और भाषा विभाग के द्वारा 24 मई सन 2022 को महर्षि कश्यप की जयंती पर करनाल में राज्य स्तरीय समारोह का आयोजन किया गया और ये पहली बार है कि जब हरियाणा ने महर्षि कश्यप की जयंती को सरकारी तौर पर मनाने का फैसला किया। ऐसा माना जाता है कि ये यहीं के बाशिंदे थे और महर्षि कश्यप की ही दो पत्नियां थीं, दिति और अदिति, जिससे कि देव और दानव उत्पन्न हुए। तो ये पुराना इतिहास है। फिलहाल आगे चलते हैं। यहाँ आप देखें कि हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी, नाम बताने की आवश्यकता नहीं, आप जानते ही हैं कि चीफ मिनिस्टर कौन है। तो इन्होंने ई फसल, फसल क्षतिपूर्ति नाम का जो पोर्टल है उसको लॉन्च किया है। देखिए, किसान फसलें उगाता है और जहाँ पर कृषि महत्वपूर्ण पेशा है वहाँ की बात और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है।
तो ऐसे में फसलें उगाता है तो जोखिम भी उसमें उतना ही होता है। ये कच्ची कच्चा सौदा कहा जाता है। कच्चा सौदा का मतलब ये है कि इसमें कुछ भी कब हो जाएगा कुछ मालूम नहीं होता, मतलब सब मौसम आधारित होता है ज़्यादातर। तो ऐसे में जोखिम उठा रहा है किसान तो उसकी क्षतिपूर्ति के लिए ये भरपाई करेगा, पोर्टल लॉन्च किया गया है और सरकार ऐसे बहुत सारे प्रयास कर रही है। देश में पहली बार हरियाणा विधानसभा में कोई भी विधायक हर माह तीन सवाल पूछ सकेगा, बहुत बड़ी बात है, बशर्ते कि तीन सवालों के सही सही जवाब मिल सके। अब यहाँ देखिए, माउंट ल्होत्से को फतह करने वाले हरियाणा के पहले व्यक्ति नरेंद्र कुमार जी बन गए। तो जरा कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि ये ल्होत्से है कहाँ पे, इसकी लोकेशन कहाँ पे है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 काफ़ी चर्चित था और इसका आयोजन 4 जून 2022 से लेकर 13 जून 2022 तक पाँच शहरों में किया गया। पाँच शहर कौन-कौन से हैं? पंचकूला, शाहाबाद, अंबाला, चंडीगढ़ और दिल्ली, यहाँ पर आयोजित किया गया। जबकि ताऊ देवीलाल खेल परिसर पंचकूला इन खेल प्रतियोगिताओं का मुख्य आयोजन स्थल था। मतलब आयोजन की जगहें भले अलग-अलग हों, लेकिन जो मेन प्लेस था इसका ऑर्गेनाइजेशन का, वो आपका ताऊ देवीलाल खेल परिसर था जो कि पंचकूला में। तेरह जून 2022 को हरियाणा के पंचकूला में जो ये संपन्न हुआ है यूथ गेम्स, इसमें हरियाणा ने बावन गोल्ड मेडल्स जीते हैं, बड़ी बात है, और उनतालीस सिल्वर मेडल जीते हैं, जबकि छियालीस कांस्य यानी ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं, और इन सबको लेकर टोटल हुए एक सौ सैंतीस, और इस प्रकार से पदक तालिका में ये टॉप पे है। ठीक, अब देखिए, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी ने रोहतक में राज्य स्तरीय संत कबीरदास जयंती समारोह की घोषणा की और चंडीगढ़ में हरियाणा के मुख्यमंत्री के आधिकारिक आवास को, मतलब जो मुख्यमंत्री आवास है, उसको संत कबीर कुटीर के नाम से जाना जाएगा। इसका नया नाम आप देख रहे हैं। मुख्य आयुक्त दिल्ली सीमा शुल्क क्षेत्र और इनका नाम है सुरजीत भुजबल। इन्होंने आईसीडी हर, यहाँ आप देख रहे हैं ये वाला डाटा, आईसीडी गढ़ी हरसरू गुरुग्राम में जगह है, यहाँ पे परियोजना निगाह का उद्घाटन किया। इस परियोजना का नाम क्या है? निगाह है। और आईसीडीएम यानी आईसीडी कंटेनर ट्रैकिंग मॉड्यूल इसको कहा जाता है। तो कस्टोडियन मैसर्स जो आईसीटीएम है ना, यानी आईसीडी कंटेनर ट्रैकिंग मॉड्यूल, इसको कैसे विकसित किया जा रहा है, किसके सहयोग से, वो बताया जा रहा है। तो जीआरएफएल जो है यानी कस्टोडियन मैसर्स, उसके सहयोग से इसे डेवलप किया जा रहा है। तो यहाँ ये पूछता है कि कौन सा सपोर्ट, मतलब कौन सी संस्था या कौन सा ऑर्गेनाइजेशन इसे सपोर्ट कर रहा है, तो ये निगाह है, इसे ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अगले फैक्ट को आप देखेंगे, पॉइंट में दिया है, हरियाणा के मुख्यमंत्री जी के द्वारा राज्य में आस, आस जो है यहाँ क्या चीज़ है आइए देखते हैं। तो यानी ऑटो अपील सॉफ्टवेयर सिस्टम, इसका जो फुल फॉर्म है वो यहाँ दे दिया है, auto appeal software system, shortcut में हम कहते हैं आस, इसकी शुरुआत की है। और ऑटो अपील सॉफ्टवेयर के अंतर्गत विभिन्न सेवा, विभिन्न विभागों की जो सेवाएँ हैं, मतलब अलग-अलग डिपार्टमेंट हैं तो उनके काम अलग-अलग हैं, तो उसी हिसाब से सर्विसेज हैं, तो अलग-अलग विभागों की करीब एक सौ बानवे सेवाओं को ऑन बोर्ड किया गया है ताकि लोगों की पहुँच वहाँ तक आसानी से हो सके। और हरियाणा देश का पहला ऐसा राज्य है जिसमें कि इस तरह का अनूठा सिस्टम शुरू किया गया है, ये अपने आप में पहली चीज़ है।
सेवा का अधिकार अधिनियम के तहत मिलने वाली सुविधाओं की या सेवाओं की समयावधि की जानकारी नागरिकों तक पहुँचाने और उन्हें जागरूक करने का भी निर्णय लिया गया है। तो नागरिकों तक जब सेवा की पहुँच होगी तो उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा इसका लाभ पहुँच सकेगा। नहीं तो योजनाएँ बनाने का काम तो बहुत लंबे समय से चला आ रहा है और हमेशा होता रहा है। योजना बनाने में कोई भी सरकार पीछे नहीं हटती, लेकिन योजना कितनी ज़्यादा इम्प्लीमेंट हो पाती है, धरातल पर आ पाती है और आम आदमी उससे कितना फ़ायदा ले पाता है, ये अभी भी एक्यूरेसी उसमें नहीं। कोई भी राज्य सरकार हो या देश स्तर की सरकारें हो, एक्यूरेट आंकड़ा नहीं, और जहाँ भी ये एक्यूरेसी है वहाँ पर डेवलपमेंट अच्छा हो रहा है। फिलहाल हरियाणा ने ये पहल की। इसके बाद आप देखें पांचवा हरियाणा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव ये 18 से लेकर 22 मई को भरतमुनि रंगशाला हरियाणा में कला कीर्ति भवन कुरुक्षेत्र में आयोजित किया गया। ठीक, इसका नाम क्या है? भरतमुनि रंगशाला हरियाणा कला कीर्ति भवन, ये कुरुक्षेत्र में है, तो वहाँ पर इसका आयोजन किया गया। और आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत जो समारोह हुए थे उसमें Sanskriti society for art and culture department और हरियाणा कला परिषद संकुल, इन्होंने संयुक्त रूप से इसे आयोजित किया था। अब देखिए हरियाणा राज्य के पीजीआईएमएस के निदेशक हैं, इनका नाम है डॉक्टर एच एस लोहचब। इन्होंने रोहतक जिले के पीजीआई को हार्ट का सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाने की घोषणा की। मतलब एक खास डिजीज़ या खास बीमारी को लेकर इसे सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के तौर पे डेवलप किया जाएगा। इसके बाद आप अगले तथ्य में नजर डालिए। यहाँ कहा गया कि हरियाणा सरकार ने पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान इसके कार्यान्वयन की निगरानी के लिए मुख्य सचिव संजीव कौल की अध्यक्षता में, इनका नाम आप याद रखेंगे, संजीव कौल जी की अध्यक्षता में 19 सदस्यीय सचिवों के अधिकार प्राप्त समूह, जिसे कि ईजीओएस कहा जाता है, इसका गठन किया। इनकी संख्या कितनी है? 19 है, और ये सभी जो हैं ये सदस्यीय सचिव हैं। अब यहाँ आप देखें कि डेफ लिपिंग्स की बात हो रही है और ये क्या है, 2021 का खेलों का आयोजन है और ये ब्राज़ील में हुआ था। मतलब जैसे खेल प्रतियोगिताएं होती हैं ना, टूर्नामेंट्स होते हैं, सबसे बड़ा आयोजन तो ओलंपिक है, लेकिन ये जो है ये डेजलिम्पिक्स है, ओलंपिक्स की ही तर्ज पे। और 2021 का जो इसका संस्करण है वो 1 मई से लेकर 15 मई यानी 15 दिन के लिए ब्राज़ील में आयोजित हुआ था। और इसमें भारतीय खिलाड़ियों के द्वारा कुल 16 पदक जीते गए, जिसमें से कि 4 स्वर्ण थे और 6 पदक हरियाणा राज्य के खिलाड़ियों ने जीते। मतलब कुल मिलाकर 16 संख्या है, उसमें से अकेले 6 पदक एक राज्य के खिलाड़ी ले जाएं, ये अपने आप में बहुत गौरव का विषय है। हरियाणा को भारत की पदक फैक्ट्री के रूप में जाना जाता है। योग्यताओं की यहाँ कोई कमी नहीं है और समान रूप से योग्यता पाई जाती है, मतलब उसमें कोई जेंडर इनक्वालिटी नहीं है। भले ही लिंगानुपात का स्तर हरियाणा राज्य में एकदम गिरा हुआ है, हालाँकि उसमें भी इंप्रूवमेंट हुआ है, लेकिन वैसा नहीं जैसा कि राज्य के बाकी हिस्सों में है। सरकार इसमें प्रयास कर रही है, लेकिन यहाँ की महिलाएँ भी किसी से पीछे नहीं, बल्कि आगे बढ़कर प्रदर्शन करती हैं। अब यहाँ देखें आप, रोहतक की आईएमटी में हरियाणा का पहला फूड पार्क स्थापित किया जाएगा और हरियाणा का पहला वन शोध संस्थान ये यमुना नगर में स्थापित किया जाएगा। इसमें लोकेशन पूछी जाती है कि ये जो संस्थान है ये कहाँ खोला जाएगा, ये ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसका मुख्यालय कहाँ पे है। ऐसे वन लाइनर डाटा से प्रश्न बनते हैं। तरल दूध और फलों के रस, इसके अलावा जो फर्मेंटेशन किया हुआ दूध होता है यानी किण्वित दूध होता है, इससे संबंधित उत्पादों की पैकिंग के लिए हरियाणा राज्य का पहला टेट्रा पैक संयंत्र ये रोहतक में स्थापित किया जाएगा।
ठीक है, ये आपने देखा। और केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी जी ने नूह जिले के फतेहपुर में हरियाणा का पहला रजिस्टर्ड व्हीकल स्क्रैपिंग फैसिलिटी केंद्र, इसको उद्घाटन किया, मतलब इसका इनॉग्रेशन किया। तो इसका नाम आप याद रखिए, ये पहला टेट्रापैक संयंत्र है, माफ कीजिए, पहला रजिस्टर्ड व्हीकल स्क्रैपिंग फैसिलिटी केंद्र है, अपने आप में ये पहला है राज्य का। और ये इसका उद्घाटन हुआ कहाँ पे है? तो ये नूह जिले में हुआ है, फतेहपुर में। हरियाणा में जम्मू कश्मीर की तर्ज पे जिला सुशासन सूचकांक तैयार किया जाएगा, जो कि शासन की कुशलता को नापेगा। Under 19 cricket cricket world cup विजेता दिनेश बाना को हिसार जिले का स्वच्छता का ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया गया है। ऐसे जो नामी गिरामी लोग होते हैं, इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाने का फ़ायदा ये होता है कि इससे पब्लिसिटी मिलती है और पब्लिसिटी मिलेगी तो वो चीज़ जो है वो लोगों की लाइट में आएगी, मतलब लोग उसके उसे जानेंगे। तो ऐसे में स्वच्छता के प्रति जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से ऐसा किया गया। मुख्यमंत्री जी के द्वारा पानीपत में हरियाणा की सबसे बड़ी चीनी मिल का उद्घाटन किया गया और ये उद्घाटन कहाँ पे हुआ है? तो पानीपत, इसकी लोकेशन पूछी जा सकती है। ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा के पैतृक गांव खंडरा यानी जिला पानीपत है, इसमें हरियाणा सरकार स्टेडियम बनाएगी। जब ओलंपिक में अन्य क्षेत्रों, खासतौर पे रेसलिंग और बॉक्सिंग जैसा जो एरिया था, वहाँ से हम पदक की उम्मीद लगाकर बैठे थे। गोल्ड भारत जीतेगा इसकी अपेक्षा तो हमने की थी, लेकिन इस क्षेत्र से नहीं की थी। और भाला फेंक प्रतियोगिता में एकदम से नीरज चोपड़ा ने लोगों को चौंका दिया, तो ये बहुत बड़ी चीज़ थी, मतलब बहुत बड़ी उपलब्धि थी भारत के लिए। तो इनका जो पैतृक गाँव है खंडरा, वहाँ पे स्टेडियम बनेगा। उसके बाद आप देखें हरियाणा के मुक्केबाज सुमित कुंडू, यहाँ आप नाम देख रहे हैं, इन्होंने थाईलैंड ओपन बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2022 में स्वर्ण पदक जीता है। और 6 मई 2022 को हरियाणा सरकार ने स्वतंत्र कुमार सिंघल को हरियाणा अक्षय ऊर्जा विकास एजेंसी, यानी जिसे हरेडा कहा जाता है शॉर्टकट में, तो उसका अध्यक्ष नियुक्त किया है। इसमें आपको नाम जानना है, स्वतंत्र कुमार सिंघल इनका नाम है। और अंबाला शहर के गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक संस्थान में मूक बधिर पुरुषों के लिए, सिर्फ पुरुषों के लिए, हरियाणा का पहला library information science diploma start किया गया है, ताकि ये कौशल रहित न रह सके। वरुण चौधरी को हरियाणा राज्य में वर्ष 2022-23 के लिए लोक लेखा समिति का अध्यक्ष बनाया गया है। और हरियाणा सरकार के द्वारा एक और अच्छा काम किया गया कि एक मई से लेकर सात मई, मतलब एक हफ्ता जो समय होता है, उसे एनीमिया उन्मूलन सप्ताह के तौर पे मनाया जाएगा। एनीमिया क्या है ये आप जानते ही हैं, मतलब हीमोग्लोबिन का परसेंटेज आदमी का डाउन होने लगता है, रक्त की कमी कही जाती है, रक्त अल्पता कहा जाता है। तो उससे निपटने का ये तरीका है, जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से ये जो सप्ताह है या दिवस है ये मनाए जाते हैं। हरियाणा में राखीगढ़ी ये हड़प्पाकालीन साइट है, आप जानते ही हैं। तो यहाँ पर एक गोल्ड फैक्ट्री मिली, सोने की फैक्ट्री मिली है, और ये फैक्ट्री करीब पाँच हज़ार साल पुरानी है, मतलब सभ्यता जिस समय की थी उसी समय का जो टाइम पीरियड है उसी के आसपास की है, तो पाँच हज़ार साल पुरानी। ऑल इंडिया, माफ़ कीजिए, ऑल हरियाणा राज्य किक बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2022, ये जो है इसमें फरीदाबाद जिला, ये हरियाणा राज्य की थी, टोटल राज्य स्तरीय थी, तो इसमें फरीदाबाद जिला पहले स्थान पर रहा है। तो जिलावार इसमें विजेता घोषित किए गए थे। पहली टॉप पोजीशन किसकी है वो आपको पता होना चाहिए। महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय ये रोहतक में है, पहली चीज़ तो ये जानिए। और इसमें 18 से लेकर 22 मई यानी दो दिन के लिए सत्रहवीं ऑल इंडिया यहाँ बार बार भारत का नाम आ जा रहा है, ये राज्य स्तर का है। तो सत्रहवीं all Haryana state kick box boxing championship इसका आयोजन किया गया था। अभी हमने देखा कि जीता कौन, तो जीता कौन है? फरीदाबाद जीता है। और आयोजन कहाँ पे किया गया था, कब से कब तक किया गया था, ये भी पूछा जा सकता है। तो 18 से 20 मई का जो समय था उसमें इसको ऑर्गेनाइज किया गया। और इसका जो यहाँ देख रहे हैं आप, ये state kick box boxing championship है, इसका आयोजन ये महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय रोहतक में किया गया। ठीक है, इसका जो आयोजन स्थल है वो क्या है? रोहतक है। इसके बाद आप देखिए हरियाणा के कुरुक्षेत्र में देश का पहला B M X cycling track बनाया गया है और अभी ये निर्माणाधीन है, पूरी तरह से बनकर तैयार नहीं हुआ है। हरियाणा के नांगल चौधरी यानी महेंद्रगढ़ में 900 एकड़ से अधिक क्षेत्र में उत्तर भारत के सबसे बड़े इंटीग्रेटेड लॉजिस्टिक हब के रूप में integrated multi modal logistic hub को विकसित किया जा रहा है। तो जगह इस तरह की चीज़ों में आपको पता होनी चाहिए। ये नांगल चौधरी महेंद्रगढ़ वाली जगह है। और 18 मई सन 2022 की बात है, यहाँ आप देख रहे हैं गुरुग्राम में ग्लोबल सिटी विकसित करने के लिए तीसरी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया। हरियाणा सेवा का अधिकार आयोग का गठन राज्य सरकार के द्वारा 31 जुलाई सन 2014 को जारी अधिसूचना के तहत किया गया था। तो ये एक जानकारी। और हरियाणा के मुख्यमंत्री जी के द्वारा यमुनानगर में जगाधारी जो जगह है, मतलब यमुनानगर के जगाधारी में राज्य में प्लाईवुड उद्योग को बढ़ावा देने के उद्देश्य से 50 करोड़ रुपए की लागत से वन अनुसंधान संस्थान को स्थापित किए जाने की घोषणा की गई। ठीक है, ये वन अनुसंधान संस्थान ये पहला है अपनी तरह का, और ये खुलेगा कहाँ पे? तो यमुनानगर जो है वहाँ पे, मतलब जगधारी जगह है वहाँ पे। अब देखिए हरियाणा में सर्वांगीण विकास हेतु जिला सुशासन सूचकांक तैयार करने का फैसला लिया गया है। पहले सबसे पहले जम्मू कश्मीर की सरकार ने इसको शुरू करवाया और उसके बाद दूसरे नंबर पर हरियाणा राज्य। यहाँ हमने देखा, आगे बढ़ते हैं। पाँच मई सन 2022, वैसे तो देखिए सुशासन को लेकर अलग अलग इंडेक्स ये कई सारी राज्य सरकारों ने जारी किए, लेकिन इसमें जो जम्मू कश्मीर वाला मॉडल है हरियाणा राज्य उसी को कॉपी करेगा। पाँच मई सन 2022 की बात है, ये ई अधिगम योजना है जो कि रोहतक जिले में शुरू की जाती है मुख्यमंत्री जी के द्वारा, और इस योजना का शुभारंभ करते हुए उन्होंने सरकारी स्कूल के विद्यार्थियों को टैबलेट वितरित किए। डिजिटल एजुकेशन को बढ़ावा देना उद्देश्य था। और हरियाणा ऐसा पहला राज्य है जिसने कि नौवीं से लेकर बारहवीं कक्षा के बच्चों को टैबलेट देने की घोषणा की, जो कि एक खर्चीला काम है, लेकिन चूँकि राज्य बहुत बड़ा नहीं है और आबादी ज़्यादा नहीं है तो ऐसे में ये किया जा सकता है। अब इसके बाद आप आगे देखें, हरियाणा में जो मुख्य सचिव हैं इनका नाम है संजीव कौशल जी। इन्होंने चंडीगढ़ में फार्माटेक एक्सपो और लैब टेक एक्सपो, ये जो एक्सपो हुआ था 2022 का, इसका उद्घाटन किया। और इस एक्सपो का उद्देश्य क्या है? तो प्रत्येक प्रतिभागी के लिए व्यापार के अवसरों को आकर्षित करना, यही इसका एकमात्र पर्पज है। राष्ट्रीय सैंपल सर्वेक्षण संगठन के हिसाब से किसानों की मासिक आय के मामले में, यहाँ आप देख रहे हैं, मासिक आय के मामले में हरियाणा देश में तीसरे स्थान पे। और राष्ट्रीय सैंपल सर्वेक्षण संगठन यानी एनएसएसओ, इसके हिसाब से, मतलब इसके जो आंकड़े हैं उनके अनुसार हरियाणा में किसानों की मासिक आय ये बाईस हज़ार आठ सौ इकतालीस रुपये हो गई है, जो कि पहले चौदह हज़ार चार सौ चौंतीस थी। किसानों की आमदनी दुगना करने का लक्ष्य तो भारत सरकार का खुद का था, 2022 चल रहा है, यहाँ तक का टारगेट रखा गया था। इसमें 100% या मैक्सिमम अचीवमेंट अभी तक नहीं मिल पाई है, लेकिन यहाँ हरियाणा राज्य ने उल्लेखनीय बढ़त दर्ज की है, जो कि देखने में अच्छा लग रहा है।
हालाँकि इतना पर्याप्त नहीं है किसानों के जीविकोपार्जन और उनकी जितनी भी ज़रूरतें हैं उसको फुलफिल करने के लिए। करनाल जिले के घरौंडा में रक्षा मंत्रालय की पंद्रह एकड़ जमीन पर एनसीसी एकेडमी बनाई जाएगी। मतलब ये सुरक्षा क्षेत्र में एक अच्छा कदम है। एनसीसी जो है ये प्रत्येक प्रतिभागी युवा को अपने प्रशिक्षण के द्वारा, मतलब इसमें जो कठोर प्रशिक्षण दिया जाता है, हालाँकि आर्मी लेवल का प्रशिक्षण तो नहीं होता है लेकिन फिर भी कठोरता होती है, तो ये हर युवा को सबल बनाने का लक्ष्य रखकर आती है। मतलब देश पर अगर कोई ऐसा संकट आ जाता है जो कि घर घर या गली मोहल्ले तक सबके सिर पर मंडराने लगता है, तो ऐसे में जो एनसीसी से प्रशिक्षित युवा हैं वो इसमें देश की रक्षा, समाज की रक्षा कर सकते हैं। मतलब ये एक वॉलंटियर के तौर पे काम कर सकते हैं। बाकी इन्हें छूट तो मिलती ही है, वो अलग चीज़ है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। इसके बाद आप आगे देखें, करनाल जिले का जो घरौंडा है वहाँ पर एनसीसी एकेडमी बनेगी, तो जगह आपको पता होनी चाहिए। ऐसे जो प्रश्न होते हैं ना उनमें पूछ लिया जाता है कि कहाँ पर खुल रही। और इसके बाद देखिए, हरियाणा के राज्यपाल ने हरियाणा के बानवे अधिकारियों और कर्मचारियों को राष्ट्रपति पुलिस पदक और पुलिस पदक से सम्मानित किया है। और राज्यपाल ने हरियाणा पुलिस के ग्यारह अधिकारियों और कर्मचारियों को विशिष्ट सेवा मेडल और राष्ट्रपति पुलिस पदक और इक्यासी जो अन्य हैं उनको सराहनीय सेवाओं के लिए, मतलब उनके उल्लेखनीय योगदान और अच्छी सेवाओं के लिए पुलिस पदक से अलंकृत किया है। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी ने प्रदेश की जनता की सुरक्षा या सुविधा के लिए, मतलब सुविधा के उद्देश्य से नगर दर्शन पोर्टल को लॉन्च किया है। यहाँ उसका जो वेब लिंक है वो दिया हुआ है, आप इस पर चाहें तो खोल सकते हैं, मतलब इस वेब लिंक को टाइप करके खोल सकते हैं। तो इसे लॉन्च किया है और इस पोर्टल के माध्यम से कोई भी व्यक्ति अपने शहर की ज़रूरत के हिसाब से मांग, शिकायत या सुझाव को दर्ज कर सकता है। ठीक, यहाँ पर वो अपनी मांगें दर्ज कर सकता है, शिकायतें दर्ज कर सकता है और सुझाव भी दे सकता है। अच्छी बात, बशर्ते कि कोई सुने। इसके बाद आप आगे देखें, हाल ही में हरियाणा के गुरुग्राम जिले में आठ साल बाद सरस मेले का आयोजन किया गया। देखिए, ऐसे मामलों में ये कहा जाता है कि लोकतंत्र है और जनता का शासन है, जनता जो चाहेगी वही होगा। लेकिन एक बार जब नेता सत्ता में आ जाते हैं ना, चाहे वो किसी भी पार्टी, किसी भी दल विशेष के हों, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, तो वो ये भूल जाते हैं, ज़्यादातर यही होता है। और ऐसे में जनता की सुनवाई जैसी होनी चाहिए वैसी नहीं हो पाती। तो ये हर राज्य का हाल है और जहाँ भी इसमें काम किया गया है, मतलब जनता की सुनवाई हुई है, वहाँ अच्छे से चल रहा है सब कुछ। अब इसके बाद आप देख रहे हैं कि गुरुग्राम जिले में आठ साल के बाद सरस मेला लगेगा, तो ये अच्छी चीज़ है। और भारत के ओलंपिक पदक विजेता रवि दहिया, ये पहलवान है और इन्होंने मंगोलिया की राजधानी उलान बटोर, अच्छा नाम है ना, तो उलान बटोर में आयोजित एशियन कुश्ती चैंपियनशिप में सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में गोल्ड जीता है, गोल्ड जीता है, जो कि बहुत ही चमकदार। हरियाणा सरकार के द्वारा युवाओं को रोजगार परक शिक्षा देने और कुशल बनाने के उद्देश्य से राज्य के विंडो शहर गुरुग्राम में विश्व कौशल केंद्र की स्थापना की जाएगी। ये विश्व कौशल केंद्र है, ध्यान दीजिएगा, राज्य स्तरीय नहीं। और हरियाणा ने तमिलनाडु को हरा दिया, किस मामले में हरा दिया? तो बारहवीं सीनियर पुलिस हॉकी चैंपियनशिप, पुरुष हॉकी चैंपियनशिप, मतलब ये राष्ट्रीय लेवल का टूर्नामेंट था, इसका जो संस्करण है वो भी पूछा जा सकता है, तो बारहवां संस्करण था और इसमें हरियाणा ये अपने रनर अप तमिलनाडु को हराकर जीत लेता है इसे। ठीक है, ये हॉकी का चैंपियनशिप था। इसके बाद 25 अप्रैल 2022 की बात करें तो हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष ज्ञानचंद्र गुप्ता ने 2022-23 के लिए विधानसभा की 13 विभिन्न कमेटियों के गठन की अधिसूचना जारी की और अधिसूचना के हिसाब से विधानसभा की नियम समिति में विधानसभा के अध्यक्ष ध्यानचंद्र गुप्ता ज्ञान चंद्र गुप्ता, ये पदेन अध्यक्ष होंगे, ठीक है। हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष जो है, इनका नाम क्या है? ज्ञान चंद्र गुप्ता है और ये 2022-23 के लिए जो तेरह विभिन्न कमेटी है, उनके गठन की अधिसूचना जारी कर चुके हैं। और उसी के हिसाब से ये जो नियम समिति है, इसमें विधानसभा के अध्यक्ष ही पदेन अध्यक्ष होंगे, ये आपको जानकारी होनी चाहिए। इसके बाद देखिए, यहाँ पर कहा गया कि हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी ने पाली पानीपत जो जिला है, वहाँ पे हिंद की चादर, ये आप देख रहे हैं, हिंद की चादर गुरु तेग बहादुर के चार सौवें प्रकाश उत्सव में चार बड़ी घोषणाएँ की और यमुनानगर ज़िले के पंजूपुर गाँव में सिखों के नौवें गुरु के नाम पर एक मेडिकल कॉलेज की स्थापना की जाएगी। हाल ही में तुर्की का जो एंटालिया है, वहाँ पे तीरंदाजी वर्ल्ड कप में मिक्स डबल्स जो प्रतियोगिता हुई थी, उसमें हरियाणा के तीरंदाज रिद्धि फोर ने अपने जोड़ीदार तरुणदीप राय के साथ स्वर्ण पदक जीता। ठीक है, ये मिक्स डबल्स था। और हरियाणा सरकार ने अपने कर्मचारियों को तनाव मुक्त रखने के लिए दफ्तरों में टी ब्रेक की तर्ज पे वाई ब्रेक यानी योगा ब्रेक देने का निर्णय लिया है। और ये वाई ब्रेक जो है, ये योगा ब्रेक है यानी ये ऊर्जा देगा, आप उस खाली समय में योग कर सकते हैं चाय पीने के बजाय। हरियाणा कौशल विकास विभाग जो है, इसने राज्य के युवाओं को जर्मनी में अंतर्राष्ट्रीय अप्रेंटिसशिप और रोज़गार के अवसर प्रदान करने के लिए मैजिक बिलियन के साथ अनुबंध किया है। इससे उन्हें कौशल भी प्राप्त होगा और रोज़गार भी मिलेगा। और भी कुछ जानकारियाँ हैं, जैसे कि हरियाणा की क्रिकेटर है शेफाली वर्मा, इन्हें बीबीसी सर्वश्रेष्ठ उदयमान खिलाड़ी का पुरस्कार मिला है। ठीक है, बीबीसी बुलेटिन जो है उसके सौजन्य से ये हरियाणा के क्रिकेटर हैं, मतलब इनका जो क्षेत्र है खेल में वो कौन सा है, क्रिकेट है, तो ये उदयमान यानी उभरते हुए सितारे का इन्हें खिताब मिला है। और देखिए, हरियाणा सरकार गुरुग्राम में अरावली पर्वत श्रृंखला, ध्यान दीजिएगा गुरुग्राम में जो पर्वतमालाएं हैं वो कौन सी हैं, अरावली का अंश है, तो अरावली पर्वत श्रृंखला में ट्रैकिंग और जंगल सफारी बनाने का फैसला ले चुकी है, अच्छी चीज़ है। हरियाणा यूएबी संचालित गवर्नेंस एप्लीकेशन को गति प्रदान करने के लिए एक अलग से निगम बनाने वाला, ठीक है, ये जो गवर्नेंस एप्लीकेशन है ये ठीक तरीके से काम कर सकें और तेज रफ्तार में अपना जो निपटारा है और क्रियान्वयन है वो सब कर सकें, इसके लिए एक अलग से निगम बनाने वाला ये देश का पहला राज्य, मतलब हरियाणा राज्य ऐसा पहला राज्य बन गया है। हरियाणा में ड्रोन पायलटों को प्रशिक्षण देने के उद्देश्य से drone imaging and information service of Haryana limited, जिसका कि शॉर्टकट रूप है दृश्या। ड्रोन क्या करता है, देखने का काम करता है, निगरानी करता है, तो अच्छा नाम रखा गया है दृश्या। इसके, इसका फुल फॉर्म भी जानते रहिए। तो इसके तत्वाधान में एक प्रशिक्षण संस्थान स्थापित करने का फैसला लिया है। ड्रोन टेक्नोलॉजी आजकल के लिए वरदान है, जहाँ पर आम इंसान ऐसे नहीं पहुँच सकता है या किसी भी कैमरे की ऐसे सामान्य तरीके से पहुँच नहीं हो सकती है, वह ड्रोन के थ्रू ये सारे काम, और इनफैक्ट सिर्फ कैमरा वाला ही काम नहीं बल्कि कोई छोटा मोटा सामान पहुँचाना है तो वो काम भी ड्रोन आराम से कर सकता है। इसके बाद आप आगे देखें, ड्रोन से दवाइयाँ पहुँचाना और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। हरियाणा के अम्बाला जिले में देश का पहला पाँच मंजिला आधुनिक टीबी अस्पताल बनाया गया है। ये पाँच मंजिला है, मतलब इसका जो आकार है वो बताने का प्रयास किया गया है। हरियाणा के श्री तरुण लोचन सिंह, इनको लोक कार्य करने के लिए पद्म भूषण पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया है। ठीक है, तीन पद्म पुरस्कार होते हैं, पद्म भूषण, पद्म विभूषण और पद्मश्री। इसमें जो पद्म विभूषण है वो सबसे बड़ा होता है, उसके बाद पद्म भूषण होता है और फिर पद्मश्री होता है, और सबसे बड़ा जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है वो भारत रत्न होता है। तो उसमें से इन्हें मिला कौन सा है, लोक कार्य यानी पब्लिक वर्क और सोशल वर्क के लिए पद्म भूषण पुरस्कार मिला है।
हरियाणा के गुरुग्राम में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे देश का पहला अनाज एटीएम स्थापित किया गया है। जैसे एटीएम से पैसे निकलते हैं, वैसे इससे अनाज निकलेगा। और हरियाणा में भारत की पहली हाइड्रोजन फ्यूल सेल आधारित पैसेंजर ट्रेन चलाने का निर्णय लिया गया है। तो ये एक अच्छी बात है। आप यहाँ देख रहे हैं कि स्टेट एनर्जी इफिशियंसी ये इंडेक्स ब्यूरो है। यहाँ आप देखें, state energy efficiency index bureau of energy efficiency, जिसे कि बीई कहा जाता है, और अलायंस फॉर, यहाँ आप देखें alliance for an energy efficiency economy, जिसे कि ए ट्रिपल ई कहा जाता है, इसके द्वारा जारी, मतलब दोनों के तत्वाधान, इसे आप शॉर्टकट में बी और ए ए ट्रिपल ई के तौर पे देख सकते हैं, मतलब दोनों संस्थाएँ हैं, तो दोनों के आपस में समायोजन से ये जो ऊर्जा दक्षता सूचकांक है इसको जारी किया जाता है। और इसका जो 2020 का संस्करण था उसमें हरियाणा राज्य थर्ड पोजीशन पे था, मतलब तीसरे स्थान पे था। और centre for monitoring Indian economy, ये C I C M E I E के तौर पे जाना जाता है, मतलब मॉनिटरिंग के लिए बनाया गया है। तो इसके द्वारा दिसंबर 2021 में एक डाटा जारी किया गया और उसमें बताया गया कि भारत में बेरोजगारी के मामले में हरियाणा पहले स्थान पे है। ये बहुत ही चिंतनीय बात है। हालांकि बेरोजगारी पूरे देश भर में अपनी चरम सीमा पर है इस समय, ठीक है, रोजगार की ही सबसे ज़्यादा किल्लत है और रोजगार नहीं है तो विपन्नता है, मतलब कमाएंगे नहीं तो खाएंगे कहाँ से, और ऐसे में फिर भुखमरी की नौबत और तमाम परिस्थितियाँ बिगड़ती हैं, असंतोष पनपता है। तो बेरोजगारी की स्थिति तो वैसे भी देश में बदहाल है, लेकिन हरियाणा राज्य उसमें भी टॉप पे है। अब देखिए नीति आयोग के द्वारा जारी निर्यात तैयारी सूचकांक, ये जो नीति आयोग है ये हमेशा सोचता रहता है, ये सरकार का दिमाग है, यानी थिंक टैंक है, और सिर्फ सोच ही सकता है, अपनी राय व्यक्त कर सकता है, ये कुछ कर नहीं सकता है, मतलब अपने मन मर्जी से कुछ नहीं कर सकता है। तो ये सलाहकारी निकाय के तौर पे काम करता है। फिलहाल इसके द्वारा एक सूचकांक जारी किया गया जिसका नाम है जारी निर्यात निर्यात तैयारी सूचकांक 2021। ये 2021 का संस्करण था और हरियाणा इसमें पांचवें स्थान पे है, ठीक है। इसकी पोजीशन कौन सी है? पांचवी है। हरियाणा ने फाइनल में तमिलनाडु को हराया और जो पुरुष हॉकी चैंपियनशिप थी, बारहवें नंबर की सीनियर पुरुष हॉकी राष्ट्रीय चैंपियनशिप थी, इसको जीत लिया है। और टूर्नामेंट 6 से लेकर 17 अप्रैल तक चला 2022 में, और इसका जो आयोजन स्थल था वो भोपाल था। भोपाल मतलब मध्य प्रदेश में इसको आयोजित किया गया था। हरियाणा की हॉकी टीम ने फाइनल में झारखंड की हॉकी टीम को हराकर इम्फाल में हॉकी इंडिया सब जूनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप को भी जीता। तो यहाँ हॉकी वाले में मिक्सअप मत कर दीजिएगा, ये जो आप देख रहे हैं ना बारहवां, ये पुरुष हॉकी चैंपियनशिप है, राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप है, और इसका आयोजन हुआ था भोपाल में और इसमें जीतने वाला है हरियाणा और सेकंड जो पोजीशन पे है वो तमिलनाडु है। और ये जो हॉकी टीम वाला आप फाइनल देख रहे हैं ये इम्फाल में हुआ था और यहाँ झारखंड को हराकर हरियाणा ने पहला पुरस्कार जीता है और ये सब जूनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप थी, दोनों में फ़र्क है। और इस चैंपियनशिप में उत्तर प्रदेश की हॉकी टीम ने मध्य प्रदेश की हॉकी टीम को हराकर तीसरा स्थान हासिल किया था। तो अन्य राज्यों का उतना इसमें इंपॉर्टेंस नहीं है, आप हरियाणा का ही देखें तो भी पर्याप्त। केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर, ये आप देख रहे हैं, इन्होंने शनिवार को पंचकूला में चौथे खेलो इंडिया यूथ गेम्स के आधिकारिक लोगो, आधिकारिक जर्सी और थीम सॉन्ग, साथ में मस्कट, मस्कट का नाम क्या था, यानी शुभंकर जो है उसका नाम था धाकड़, ऐसी धाकड़ है, ठीक, तो धाकड़ को लॉन्च किया।
और देखिए हरियाणा 4 जून से लेकर 13 जून मतलब हरियाणा राज्य में पंचकूला, चंडीगढ़, शाहाबाद, अंबाला और दिल्ली ये आयोजन स्थल थे। देखिए हरियाणा के सौजन्य से हो रहा था वो अलग चीज़ है, लेकिन इसका आयोजन स्थल इसमें पंचकूला है, चंडीगढ़ है, शाहाबाद है, अंबाला है और दिल्ली भी है। यहाँ पर इसके चौथे संस्करण की मेजबानी की गई, लेकिन मुख्य आयोजन स्थल हरियाणा में ही था। चारा बिजाई योजना, ये योजना जो है इसकी शुरुआत हरियाणा के कृषि मंत्री जयप्रकाश दलाल जी के द्वारा की गई है। और ये योजना जो काउ शेड्स हैं यानी गौशालाएँ हैं, उनको चारा देने और आपूर्ति करने वाले किसानों को दस हज़ार रुपये प्रति एकड़ यानी दस एकड़ तक की वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए शुरू की गई। देखिए जो गौशालाएँ हैं वहाँ पर पशुओं का रख रखाव और भोजन ही सबसे बड़ी समस्या होती है, तो इसमें जो किसान सहयोग करेंगे, आपूर्ति देंगे कहने का मतलब है, तो उनके लिए ये सपोर्ट है। हरियाणा सरकार ने वर्ष 2022 को सुशासन अंत्योदय उत्थान के रूप में मनाने का फैसला लिया है। 28 से लेकर 30 दिसंबर की बात है 2021 की, 27वें हरियाणा राज्य युवा उत्सव, मतलब ये युवा उत्सव था हरियाणा राज्य का राज्य स्तरीय, इसका आयोजन किया गया। और ये आयोजन कहाँ पर हुआ था, तो पंचकूला जिला था इसके लिए। अच्छा, एक पोर्टल का नाम यहाँ पर आया है, ये है हरियाणा कौशल रोजगार निगम पोर्टल, यहाँ आप देख रहे हैं। मुख्यमंत्री जी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया और हरियाणा के गुरुग्राम में अटल पार्क और स्मृति केंद्र स्थापित करने की घोषणा भी की गई। साथ में उन्होंने एक पत्रिका जिसका नाम है व्यवस्था परिवर्तन से सुशासन, यह आप पत्रिका का नाम देख रहे हैं, और 2022 का आधिकारिक कैलेंडर भी लॉन्च किया। मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने भूरा, भूजल रिचार्जिंग और प्रबंधन के विजन के अनुरूप अटल भूजल योजना के तहत गाँव के लिए जल सुरक्षा योजना बनाने हेतु तो पानीपत के बेहोली गाँव में हरियाणा की पहली जल पंचायत को आयोजित किया। 29 दिसंबर 2021 की बात है, भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय और अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद की ओर से जारी की गई विश्वविद्यालयों की जो Atal ranking of institution of innovation and achievement है, उसमें चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार ने पूरे देश में, न सिर्फ हरियाणा में बल्कि पूरे देश में पहला स्थान हासिल किया इस रैंकिंग में। और देश भर में अटल रैंकिंग योजना ये 2018 में शुरू की गई थी, तब से ये लगातार चल रही है। उत्तर भारत की पहली राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र, मतलब उत्तर भारत का पहला राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र जिसे कि एनसीडीसी कहा जाता है, इसकी ब्रांच की स्थापना अंबाला का जो नंगल एरिया है वहां पर होगी और उत्तर भारत में ये अपनी तरह की पहली ब्रांच होगी पूरे नॉर्थ इंडिया में। अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव या सरस्वती समारोह, इसका जो 2022 का संस्करण था, ये आदिबद्री उद्गम स्थल है चंडीगढ़ कैथल पिहोवा, वहां पर किया गया और ये 3 से लेकर 5 फरवरी तक चला 2022 में। नागरिक केंद्रीय, केंद्रित सुशासन सूचकांक 2021, इसमें पूरे देश भर में हरियाणा राज्य को पहला स्थान, मतलब हरियाणा राज्य की जो गवर्नमेंट है उसको पहला स्थान प्राप्त हुआ। और यमुनानगर जिले में देश का सबसे बड़ा एथेनॉल प्लांट खोला जा रहा है, मतलब शुरू कर दिया गया है, असल में बनाकर उसे शुरू कर दिया गया है। हरियाणा के गुरुग्राम जिले में पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी, इनकी स्मृति में अटल पार्क और स्मृति केंद्र बनाया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी ने करनाल स्मार्ट सिटी परियोजना के तहत नया एकीकृत कमांड और नियंत्रण केंद्र, मतलब integrated command and control centre, इसको खोला है। ये खोला कहाँ पे है, तो करनाल इसका जो लोकेशन है उसे आप देख रहे हैं।
चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय ये हिसार में है और देश के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह, इनकी 119वीं जयंती के उपलक्ष्य में किसान दिवस का आयोजन किया गया। मतलब ये जयंती का जो दिन है ये 25 दिसंबर 2021, ठीक, मतलब 25 दिसंबर की तारीख थी, तो किसान दिवस का आयोजन किया गया। और इस दौरान यमुनानगर के किसान गुरमैल सिंह को किसान रत्न अवार्ड से सम्मानित किया। देखिए 25 दिसंबर और भी किसी का जन्मदिन है, ये स्वर्गीय जो पूर्व प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी जी, भारत रत्न, उनका भी जन्मदिन है और भारत सरकार इसे सुशासन दिवस के तौर पे मनाती है। हरियाणा सरकार एनसीआर के चार जिलों गुरुग्राम, फरीदाबाद, सोनीपत और झज्जर, ये आपको पता होना चाहिए कि राज्य के कौन-कौन से जिले एनसीआर यानी जो राजधानी क्षेत्र है उसके अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो इसमें गुरुग्राम आता है, फरीदाबाद, सोनीपत और झज्जर। यहाँ पे इलेक्ट्रिक वाहनों की शुरुआत की जाएगी ताकि प्रदूषण के खतरे से निपटा जा सके। नेक्स्ट आगे चलते हैं। यहाँ आप देखें 27 दिसंबर 2021 सरकारी थिंक टैंक है नीति आयोग, जैसा कि आपको पीछे बताया। 2019-20 के लिए एक स्वास्थ्य सूचकांक का चौथा संस्करण जारी किया गया, यहाँ आप देख रहे हैं, जिसमें कि समग्र स्वास्थ्य प्रबंधन के आधार पर या प्रदर्शन के आधार पर राज्यों की रैंकिंग की गई, राज्यों को अरेंज किया गया रैंक में। और इसमें सबसे बड़े राज्य जो हैं, मतलब बड़े साइज के जो राज्य हैं, कुछ छोटे राज्य हैं कुछ बड़े राज्य हैं, तो बड़े राज्यों में समग्र स्वास्थ्य प्रदर्शन के मामले में हरियाणा का ग्यारहवां स्थान है और केरल इसमें टॉप पे है। ज़्यादातर जो इंडेक्स है उसमें यही टॉप पे होता है। हरियाणा ने नागरिक केंद्रित सुशासन सूचकांक 2021 में देश भर में टॉप रैंक हासिल की है, ये एक अच्छी बात है। मुख्यमंत्री प्रगतिशील सम्मान योजना के तहत राज्य स्तर पर प्रथम पुरस्कार प्राप्त करने वाले किसान को पाँच लाख रुपए की नगद राशि दी जाएगी। और हरियाणा सरकार ने मुख्यमंत्री प्रगतिशील किसान सम्मान योजना के तहत किसानों को राज्य स्तर पर प्रथम पुरस्कार प्राप्त करने वाले किसान को पाँच लाख रुपए की नगद राशि देने की घोषणा की है। तो ये सरकार की एक प्रशंसनीय पहल है। इसके बाद आप देखें, यहाँ कहा गया कि हरियाणा के खेल और युवा मामले के राज्य मंत्री, इनका नाम है संदीप सिंह, इन्होंने राज्य में खेलों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से खेल नर्सरी योजना 2022-23 को शुरू किया है और logistic and actress actress difference status, इसे थोड़ा सा ठीक से पढ़ लेते हैं। देखिए logistics and actress difference status, इसका शॉर्टकट है L E S D S. तो ये जो 2021 का संस्करण है ये असल में रिपोर्ट है एक, तो 2021 का जो एडिशन है इसमें हरियाणा का दूसरा स्थान। और स्वदेश दर्शन योजना, इसके तहत कुरुक्षेत्र को श्री कृष्ण सर्किट के तौर पे, मतलब श्री कृष्ण सर्किट, सर्किट जो है उसमें शामिल किया जाएगा कुरुक्षेत्र। अब यहाँ आप देखें कि हरियाणा के अंबाला जिले में डोमेस्टिक एयरपोर्ट बनाया जाएगा और डायल 112 इसमें बेहतरीन प्रदर्शन पर हरियाणा पुलिस के 28 कर्मचारियों को सम्मानित किया गया। ओलंपिक एसोसिएशन जो हरियाणा की है उसके अध्यक्ष संदीप सिंह बने हैं, तो इनका नाम आप याद रखेंगे। अंतर्राष्ट्रीय गीता जयंती महोत्सव, इसका आयोजन 2 से लेकर 19 दिसंबर तक किया गया। गीता जयंती महोत्सव यहाँ क्यों आयोजित किया गया? तो कुरुक्षेत्र यहीं पर है ना, और गीता का उपदेश भी वहीं पर हुआ था। 18 दिसंबर 2021 की बात है, केंद्रीय पशुपालन और मत्स्य मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला, इन्होंने हरियाणा को जोखिम प्रबंधन और ब्रांड विकास यानी हर हित स्टोर, स्टोर्स, इसमें सर्वश्रेष्ठ पहल के लिए कृषि उद्यमी कृषक रत्न पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया है। तो ऐसे जो पुरस्कार या अवार्ड वाला सीक्वेंस होता है ना, इसमें आपको ये पता होना चाहिए कि किसको मिला है, नाम पूछा जाता है। टोक्यो ओलंपिक के स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा जी, इन्होंने यहाँ आप देखें, इन्होंने 2022 स्पोर्ट्स स्टार एसेस अवार्ड में प्रतिष्ठित sports star of the year पुरुष वर्ग का जो पुरस्कार है इसको जीता है। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी ने गुरुग्राम के सहायक पुलिस अधीक्षक एएसपी पूनम दलाल दहिया द्वारा लिखित modern India for civil services and other competitive examination नाम की पुस्तक का विमोचन किया है। और पूनम दलाल दहिया, इन्होंने बहुत संघर्ष करके civil services में सफलता हासिल की थी। ये फर्स्ट अटेम्प्ट में हासिल करने वाली महिला नहीं है, इन्होंने बहुत रगड़ा था, मतलब परिश्रम किया था तब जाके इन्हें सफलता मिली थी। तो इनके जीवन और इनके प्रयासों से ये भी सीख मिलती है कि हमें कोशिश करना नहीं छोड़ना चाहिए, अंतिम जो प्रयास है वहाँ तक अपना पूरी जी जान लगानी चाहिए। तो इनकी किताब में वो सारी चीज़ें आपको दिखाई देंगी। इसके बाद आगे देखते हैं, हरनाज कौर संधू इजराइल के इलात में आयोजित मिस यूनिवर्स के सत्तरवें संस्करण के आयोजन में अंतर्राष्ट्रीय सौंदर्य प्रतियोगिता जो मिस यूनिवर्स होता है, तो मिस यूनिवर्स का 2021 का खिताब इन्हीं को मिला था। इनका नाम क्या है? हरनाज कौर संधू। ये तो आप वैसे भी देख चुके होंगे। हरियाणा के प्रसिद्ध कवि और गीतकार, इनका नाम है सचिन राणा। इन्होंने hero best writer of the year 2021 का जो अवार्ड है उसको प्राप्त किया है। Hero best writer of the year, इसका अवार्ड किसको मिला है? ये सचिन राणा जी को मिला है। भारत ने थाईलैंड के, थाईलैंड में आयोजित होने वाले रोइंग चैंपियनशिप में दो स्वर्ण और चार रजत पदक जीते हैं, मतलब कुल मिलाकर छह पदक जीते हैं। और सीनियर रोवर अरविंद सिंह ने light weight men's single scull event में स्वर्ण पदक जीता है। हरियाणा के जींद जिले के विजेंद्र कुमार का रुस्तम झोटा, यहाँ आप देखें विजेंद्र कुमार का रुस्तम झोटा, झोटा जो है ये भैंसे को कहा जाता है, जो शक्तिशाली भैंसा होता है उसको कहते हैं झोटा। तो इस झोटे ने क्या किया, उत्तर ये हिमाचल प्रदेश में कृषक रत्न अवार्ड जीता है और यह प्रतियोगिता 18 दिसंबर को आयोजित की गई थी। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, हरियाणा में कुरुक्षेत्र की जेल में हरियाणा का पहला, कुरुक्षेत्र की जो जेल है वहाँ पे हरियाणा का पहला पेट्रोल, डीजल और सीएनजी पंप स्थापित किया जाएगा। भाला फेंक खिलाड़ी नीरज चोपड़ा, इन्होंने गुजरात राज्य के अहमदाबाद में एक स्कूल में राष्ट्रीय मिशन की शुरुआत की। हरियाणा के अंबाला जिले में नेताजी सुभाष चंद्र बोस पार्क बनाया जा रहा है, तो ये लोकेशन पूछी जा सकती है। और हरियाणा सरकार पानीपत में गीता विश्वविद्यालय को स्थापित करेगी। करनाल जिले में संजौली बनर्जी जो है इनको यूएन वॉलंटियर अवार्ड से सम्मानित किया गया, मतलब करनाल जिले की ये बाशिंदा है, मतलब रहने वाली है। हरियाणा के गुरुग्राम जिले में भारत का पहला मत्स्य व्यवसाय इंक्यूबेटर लॉन्च किया गया और महात्मा गांधी दर्शन पुरस्कार 2021 ये किसको मिला है तो पूछा जा सकता है, ऐसे छोटे छोटे प्रश्न बनते हैं। रामलाल सिंह जी को दिया गया है। हिसार के एयर मार्शल सुरेंद्र कुमार घोटिया को इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने परम विशिष्ट सेवा मेडल प्रदान किया और एयर मार्शल सुरेंद्र कुमार घोटिया ये दक्षिण पश्चिमी वायु कमान के कमांडर इन चीफ हैं, तो इनकी हैसियत भी आपको मालूम होनी चाहिए। एयर मार्शल सुरेंद्र कुमार घोटिया, इनका नाम आप देखें। और हॉकी की स्टार खिलाड़ी है रानी रामपाल, इन्होंने फोर्ब्स पत्रिका का जो फोर्ब्स मैगजीन जो होती है ना, इसमें वुमेन पावर 2021 मतलब हर साल सालाना लिस्ट जारी होती है, जिसमें कि मैन पावर और वुमेन पावर दोनों को प्रायोरिटी दी जाती है। तो ये जो वुमेन पावर 2021 की लिस्ट है उसमें इनका नाम शामिल हुआ है, जो कि हरियाणा के लिए गौरव का विषय है। आगे बढ़ते हैं, हाल ही में logistic ease across different status 2021 index ये वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया। तो कौन सा इंडेक्स कौन जारी करता है ये भी कभी कभी पूछ लिया जाता है। और इस सूचकांक में गुजरात टॉप पे है, हरियाणा सेकंड पोजीशन पे, और इसीलिए इसकी चर्चा हो रही है। हरियाणा के मुख्यमंत्री जी के द्वारा प्रदेश के 22 जिलों में बने मॉडर्न रेवेन्यू रिकॉर्ड रूम का लोकार्पण किया गया और चार खिलाड़ियों को खेल रत्न अवार्ड 2021 मतलब मेजर ध्यानचंद्र पुरस्कार जो है उससे सम्मानित किया गया। और इसमें ओलंपिक स्वर्ण पदक पदक विजेता नीरज चोपड़ा के साथ मनीष नरवाल, रवि कुमार दहिया और सुमित अंतिल ये शामिल। आठ खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो एक नाम तो आप बिना संदेह इसमें जोड़ ही लेते हैं। अर्जुन पुरस्कार अच्छा किसको किसको मिला है? तो इसमें योगेश कथूनिया है, इनका नाम आप देख रहे हैं, सुरेंद्र पालड़ है, सिंहराज अथाना है, इसके अलावा सुमित कुमार हैं, दीपक पुनिया है, हरविंदर सिंह है, मोनिका मलिक है और संदीप है। इन लोगों के नाम शामिल हैं। सज्जन सिंह को खेल 2021 लाइफ टाइम अचीवमेंट ध्यानचंद्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया, इनका नाम आप याद रखें। और नाइट मार्केट की शुरुआत की गई करनाल जिले में। अब यहाँ आप देख रहे हैं राज्य स्तरीय उम्मीदवार रोजगार अधिनियम ये 15 जनवरी 2022 से लागू होगा, मतलब हो चुका। और हरियाणा राज्य सरकार ने राज्य स्तरीय उम्मीदवार रोजगार अधिनियम 2020 को अधिसूचित किया है और यह अधिनियम 15 जनवरी 2022 से प्रभावी हुआ। अब अधिनियम का उद्देश्य भी यहाँ दे रखा है, स्थानीय युवाओं को निजी क्षेत्र में रोजगार में पचहत्तर फीसदी का आरक्षण उपलब्ध कराने का ये अधिनियम पारित किया गया। मतलब बाहरी जो युवा है या बाहरी जो कंप्यूटर है वो इनके अधिकारों का हनन न कर सकें, इसलिए 75 परसेंट रिजर्वेशन इन्हीं का है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। चंडीगढ़ में हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी ने किसानों के लिए उत्तम बीज पोर्टल का शुभारंभ किया है और हरियाणा किसान कल्याण प्राधिकरण अधिनियम ये 2018 वाला था, इसमें संशोधन के लिए हरियाणा किसान कल्याण प्राधिकरण विधेयक को सदन में पेश किया गया, 2022 का विधेयक था। और ए व्हीकल यहाँ आप देख रहे हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल जो होते हैं उनके लिए हरियाणा इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी 2021 बनाई जा रही है। हरियाणा के गुरुग्राम जिले में देश का पहला एरो म्यूजियम बनेगा और हरियाणा का पहला sports injury rehabilitation centre Panchkula जिले में डेवलप किया जाएगा। तो ये सब कहाँ कहाँ खुल रहे हैं ना, लोकेशन आप देखिए। हरियाणा सरकार ने ग्राम पंचायतों के अंतर्गत तीव्र और समग्र विकास का तंत्र बनाने के उद्देश्य से हरियाणा पंचायत संरक्षक योजना 2021 को शुरू किया और इसमें प्रथम श्रेणी के अधिकारियों को ग्राम पंचायत के संरक्षक की भूमिका दी गई। और हरियाणा राज्य अपना छप्पनवां स्थापना दिवस इस बार मनाया है और ये तारीख है एक नवंबर सन 2021 की, अपनी स्थापना का दिन सेलिब्रेट कर रहे हैं। साठ ऊपर, साठ साल से ऊपर के जो बुजुर्ग हैं उनको सरकारी योजनाओं की जानकारी लेने या आवेदन करने के लिए सुविधा हो, इस उद्देश्य से हरियाणा प्रशासन ने केयरवेल नाम का एप्लीकेशन लॉन्च किया है। ठीक, मतलब पहली चीज़ तो यह है कि उनमें अवेयरनेस हो कि उन्हें कौन कौन सी सुविधाएं सरकार दे रही है और वो उसका उचित लाभ ले सके, इस वजह से या इस उद्देश्य से इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया। आगे बढ़ते हैं, आप देख रहे हैं कि हरियाणा के उप, उप मुख्यमंत्री हैं, इनका नाम है दुष्यंत चौटाला जी। इन्होंने हरियाणा निवास में हरियाणा राज्य सामाजिक सुरक्षा बोर्ड की प्रथम बैठक की अध्यक्षता की और 29 अक्टूबर 2021 को जो कृषि और किसान कल्याण विभाग है हरियाणा राज्य का, इसकी अतिरिक्त मुख्य सचिव सुमिता मिश्रा, इन्होंने हर खेत स्वस्थ खेत नाम का जो मोबाइल एप्लीकेशन है इसको लॉन्च किया। तारीख थी 29 अक्टूबर सन 2021, हर खेत स्वस्थ खेत।
और सड़सठवें नेशनल फिल्म अवार्ड में छोरियाँ छोरों से कम नहीं होती, ये फ़िल्म है और हरियाणी हरियाणवी लैंग्वेज की है ये, तो इसको बेस्ट फ़िल्म का अवार्ड मिला है। छोरियाँ छोरों से कम है के तो कम नहीं होती, मतलब कुल मिलाकर फ़िल्म का नाम आप देख रहे हैं, तो इसको बेस्ट फ़िल्म का अवार्ड मिला है। इसके बाद आप देखिए चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार, ये इलेक्ट्रिक ट्रैक्टर पर अनुसंधान करने वाला देश का पहला कृषि विश्वविद्यालय बन गया है। देखिए ट्रैक्टर जो है वो किसानों का एक मुख्य उपकरण होता है, वाहन का उपकरण होता है, मतलब वाहन के तौर पे भी इस्तेमाल होता है और कृषि उपकरणों को इससे जोड़कर इससे जितना भी काम है, जिससे चाहे वो खेत जोतने का काम हो या फसल ढोने का काम हो या तमाम चीज़ें, तो वो सारे काम ट्रैक्टर से किसान लेता है। तो ये किसानों का दोस्त होता है एक तरीके का, लेकिन ये चलता है ईंधन से, तो प्रायः तो ट्रैक्टर जो है वो जीवाश्म ईंधन से चल रहे हैं, लेकिन जो इलेक्ट्रिक ट्रैक्टर हैं उनके बारे में ये योजना है। अब इसके बाद देखिए हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय और देवीलाल की जयंती पर समर्पण पोर्टल और हुनर एप्लीकेशन को लॉन्च किया। ये दोनों जो है ये लॉन्च हुए थे, समर्पण पोर्टल था और हुनर एप्लीकेशन था। अब ये जो हुनर एप्लीकेशन है इसके माध्यम से जो उम्मीदवार होंगे उनको स्वरोजगार स्थापित करने के लिए चरणबद्ध तरीके से औद्योगिक, तकनीकी, व्यावसायिक और प्रतियोगी कोर्स का प्रशिक्षण दिया जाएगा। एप्लीकेशन में कक्षा छः से लेकर बारहवीं तक के स्कूल विद्यार्थियों का संपूर्ण सिलेबस अवेलेबल होगा। समाज सेवा के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान देने के लिए Indian Red Cross Society Haryana की ओर से विशेष पुरस्कार दिए जाते हैं। और वर्ष 2019-20 का जो समय था उसमें विश्वविद्यालय की youth Red Cross Shield Haryana केंद्रीय विश्वविद्यालय और यूथ रेड क्रॉस अवार्ड विश्वविद्यालय के सहायक डॉक्टर ये आचार्य डॉक्टर दिनेश चहल जी हैं, इनको ये अवार्ड दिया गया। ठीक है, रेड क्रॉस अवार्ड कहा जाता है। इसके बाद आप देखें केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री, यहाँ आप देख रहे हैं केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, इन्होंने बारहवें कृषि नेतृत्व सम्मेलन और नेतृत्व पुरस्कार 2021 के दौरान हरियाणा के कृषि और किसान कल्याण मंत्री जेपी दलाल जी को, ठीक है, हरियाणा राज्य के जो किसान कल्याण मंत्री हैं उनका नाम क्या है, जेपी दलाल है, तो इनको श्रेष्ठ राज्य कृषि नेतृत्व पुरस्कार से सम्मानित किया। तो ये एक बड़ी चीज़। इसके बाद आप देखें पिछले सात वर्षों से किए जा रहे नवाचार और नई पद्धतियों को लागू करने के मामले में प्रदेश को राज्यों की कैटेगरी में श्रेष्ठ राज्य कृषि नेतृत्व पुरस्कार से नवाजा गया है। कृषि क्षेत्र में हरियाणा ने काफ़ी कुछ इनोवेशन किया है जो कि अपने आप में सराहनीय है। नेक्स्ट, अगला फैक्ट आप देख रहे हैं, हरियाणा सरकार के अंतर्गत आने वाले बोर्ड, निगम या स्वायत्त निकाय जो है, मतलब जितने भी स्वायत्तशासी निकाय हैं, वहाँ नौकरी के लिए होने वाली भर्तियों में अनुचित साधन का इस्तेमाल करने वालों के लिए राज्य सरकार ने हरियाणा लोक परीक्षा अनुचित साधन निवारण अधिनियम 2021 को अधिसूचित किया है ताकि जो भर्ती प्रणाली है वो पारदर्शी हो सके। केंद्रीय मानव संसाधन और विकास मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा वर्ष 2021 के लिए जारी नेशनल इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क, इसमें चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय, इसने अपने ही इंदिरा चक्रवर्ती गृह विज्ञान महाविद्यालय को देश भर में पहली रैंक दी। मतलब एक तो विश्वविद्यालय होता है, दूसरा संबद्ध महाविद्यालय होते हैं, तो ये उसी से संबद्ध, मतलब कृषि विश्वविद्यालय से ही संबद्ध एक महाविद्यालय जो कि गृह विज्ञान की पढ़ाई करवाता है। इसके बाद आप देखिए crime and criminal tracking network system, जिसे कि सी सी टी एन एस कहा जाता है, इसके अंतर्गत हरियाणा पुलिस ने देश भर में पहला स्थान हासिल किया है और हरियाणा को 100% मार्क्स इसमें प्राप्त हुए हैं, मतलब इस मामले में प्राप्त हुए हैं। और गुजरात पुलिस जो है इसमें दूसरे नंबर पे है, हरियाणा की पुलिस जो है वो तीसरे नंबर पे है, यानी फर्स्ट हरियाणा पुलिस है।
और उसके बाद गुजरात पुलिस जो है वो दूसरे नंबर पे है और हिमाचल प्रदेश की जो पुलिस है वो तीसरे नंबर पे। ठीक है, हरियाणा, गुजरात और हिमाचल। अब सी सी टी एन एस जो है इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? तो उद्देश्य है कि ई गवर्नेंस के माध्यम से प्रभावी पुलिसिंग के लिए व्यापक और एकीकृत प्रणाली उपलब्ध कराई जाए, इसके उद्देश्य से इसे लॉन्च किया गया है। और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020, इसमें हरियाणा सरकार ने क्या किया है, राज्य में औपचारिक रूप से इसका लोकार्पण कर डाला है और केंद्र सरकार ने 2030 तक देश भर में इस नीति को लागू करने का लक्ष्य रखा है। 2030 ये वही समय है जहाँ तक हमें एस डी जीज को अचीव करना है। तो हरियाणा ने इस नीति को 2025 तक क्रियान्वित करने का लक्ष्य रखा है। ठीक, मतलब 2025 तक वो पूरी तरह से इसे शैक्षणिक पाठ्यक्रम और जितनी भी व्यवस्था है उसमें लागू कर देगा। छोटे राज्यों के लिए सुविधाजनक चीज़ है, मतलब उसमें ये किया जा सकता है, लेकिन एक भारी भरकम बड़ा राज्य रहे तो उसमें इंप्लीमेंट करने में ही पर्याप्त समय लगेगा। हरियाणा सरकार ने, मतलब प्रदेश सरकार की बात की जा रही है, जीरो ड्रॉप आउट लक्ष्य को यहाँ पूर्ण करने का टारगेट रखा है और ये जो टारगेट है ये 2024 तक का है, तब तक की डेडलाइन है, वहाँ तक इसे अचीव करना है। डॉक्टर रामनाथ, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, इन्होंने भिवानी में, मतलब यहाँ आप इसके ये जो तथ्य है इसे देख रहे हैं, भिवानी में गणित की अध्यापिका ममता पालीवाल जी को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया। राष्ट्रपति के द्वारा ये पुरस्कार दिया गया और इसका नाम क्या है, राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार, इसका संस्करण था 2021 वाला और ये गणित की अध्यापिका है ममता पालीवाल, इन्हें दिया गया। इसके बाद आप आगे देखें, हरियाणा स्कूल शिक्षा विभाग, देखिए यहाँ भी महिला सशक्तिकरण वाला ही मैटर है। गणित और विज्ञान इन विषयों में महिलाओं की भागीदारी जो पीछे का समय है या जो पुरानी शिक्षा व्यवस्था है उसमें कम होती थी, अपेक्षाकृत कम होती थी। तो उसमें एक महिला शिक्षक जो है वो गणित का अध्यापन कार्य कर रही है और बेहतर तरीके से कर रही है, तो उसे प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से भी ये काम किया गया। अब यहाँ आप देखें कि पहली बार दो महिला वैज्ञानिकों को विज्ञान रत्न पुरस्कार मिला है, डॉक्टर सुशीला मान इनको 2020 में और डॉक्टर इलोरा सेन इन्हें 2021 के लिए विज्ञान रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अब आगे की जानकारी ये है कि ओपी जिंदल ग्रुप की एमिरेट्स चेयरपर्सन, इनका नाम है सावित्री जिंदल, इनको महिला उत्थान के क्षेत्र में इनकी जो उल्लेखनीय उपलब्धियां हैं इसके औचित्य में अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड से सम्मानित किया है। इनका नाम आप याद रखेंगे सावित्री जिंदल। अगस्त 2021 की बात है, भारतीय पुलिस सेवा यानी आईपीएस ऑफिसर हैं रंजीता शर्मा और आईपीएस एसोसिएशन के स्वार्ड ऑफ द ऑनर पुरस्कार को, ये स्वार्ड ऑनर पुरस्कार या अवार्ड होता है जो कि एक आईपीएस अधिकारी के लिए गौरव का विषय होता है, तो इसको ये प्राप्त कर चुकी हैं और इस प्रकार की ये पहली महिला आईपीएस अधिकारी बन गई हैं। रंजीता शर्मा ये हरियाणा के रेवाड़ी जिले के डहीना गांव की रहने वाली हैं। राही रैंकिंग 2021, इसमें 100 सर्वश्रेष्ठ साहित्यकारों की सूची में भाड़ावास निवासी हरियाणा साहित्य गौरव सम्मान से सम्मानित रत्न कुमार सांभरिया ये 24वें स्थान पे है, इनका जो पोजीशन है वो 24वां है। और गुरुग्राम और फरीदाबाद के बीच में सड़क की पहली, शहर की पहली इलेक्ट्रिक बस सेवा अगस्त 2021 में राज्य के परिवहन मंत्री के द्वारा उद्घाटित की गई, मतलब इसको शुरू किया गया और ये किस बीच में चलेगी तो गुरुग्राम से लेकर फरीदाबाद, ये पहली इलेक्ट्रिक बस सर्विस।
अब यहाँ बताया गया कि राज्य परिवहन विभाग ने सड़क दुर्घटनाओं को कम करने के उद्देश्य से और जागरूकता फैलाने के लिए जो प्रयास हैं, उनका समन्वय करने के लिए फरीदाबाद में एक सड़क सुरक्षा केंद्र को शुरू किया है। और ऑटोमोबाइल दिग्गज मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड इसके सहयोग से ये पहल शुरू की गई। अब यहाँ आप देखें कि हरियाणा में 2024 तक राज्य को बेरोजगार मुक्त और रोजगार युक्त बनाने का लक्ष्य रखा गया है। मतलब बेरोजगारी से मुक्त किया जाएगा क्योंकि ये गंभीर समस्या वहाँ की है और रोजगार से इसे परिपूर्ण बनाया जाएगा, ऐसा टारगेट। हरियाणा के मुख्यमंत्री ने गुरुग्राम जिले में प्रोजेक्ट परिवर्तन का उद्घाटन किया है। इस प्रोजेक्ट का नाम क्या है? परिवर्तन। देखिए, ये जो रोजगार युक्त बनाने का लक्ष्य रखा है, इसका मतलब ये नहीं है कि सरकार इतनी सारी गवर्नमेंट जॉब्स देगी। वो जॉब देना संभव नहीं है आज के समय में, क्योंकि उतना बजट जो सरकारें हैं उनके पास है नहीं। और ऐसे में फिर जितने भी एम्प्लॉय रखे जाएंगे उनको तनख्वाह देनी पड़ेगी। तो आप देखते हैं कि ज़्यादातर ऑफिसर्स या जितनी भी गवर्नमेंट पोस्ट है उसमें वैकेंसी वैसी की वैसे रह जाती है। उसके पीछे मेन रीज़न यही है। तो इस कंडीशन में स्वरोजगार ही एकमात्र रास्ता बचता है। तो आज की जो सरकार है, मतलब तत्कालीन जो हमारी सरकार है, वो स्वरोजगार की ओर हमें झुकाने का प्रयास कर रही है। तो यहाँ भी रोजगार देने का मतलब वही है, पहले कौशल विकास और उसके बाद रोजगार। अब यहाँ आप देखें कि भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड यानी भेल के द्वारा स्थापित सौर आधारित इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशनों के नेटवर्क के साथ ही दिल्ली चंडीगढ़ राजमार्ग ये देश का पहला इलेक्ट्रिक वाहन अनुकूल राजमार्ग बन गया है। देश का पहला है तो इसका नाम आप याद रखेंगे, ये दिल्ली चंडीगढ़ राजमार्ग है। और टाटा स्टील ने हरियाणा में रोहतक में 0.5 एम एन टी पी ए इसका पहला रिसाइकलिंग प्लांट स्टार्ट किया है। टाटा स्टील की ये अपने आप में प्रशंसनीय पहल है। और कैथल जिले का जो गांव है हाबड़ी, यहाँ एक फैक्ट छूट गया था। देखिए हाबड़ी गांव जो है ना ये कैथल जिले में पड़ता है। वहाँ पर एक हॉकी स्टेडियम जो कि इंटरनेशनल लेवल का होगा उसको बनाया जाएगा, मतलब ये प्रस्ताव है। आगे देखते हैं रिसाइकलिंग प्लांट के बाद वाला फैक्ट। तो यहाँ आपको बताया गया कि 12 अगस्त सन 2021 को हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी ने राज्य में ब्लॉक स्तर पर आयोजित या स्थापित जो 40 नई मृदा परीक्षण प्रयोगशाला है उनका उद्घाटन किया। ये मिट्टी का परीक्षण करेंगी और मिट्टी के स्वास्थ्य की जांच करेंगी। आवश्यकता के हिसाब से न्यूट्रिएंट्स कौन से डालने हैं, कैसा हमें जो क्रॉप सर्किल है उसको इस्तेमाल करना है, कौन सी फसल किस खेत में या किस ज़मीन में बोनी है, ये सब फैसला यहाँ से होगा। और राज्य सरकार ने हर खेत स्वस्थ खेत के तहत ये जो प्रयोगशालाएं हैं इनको स्थापित किया है। खेत के स्वास्थ्य से और क्या मतलब है, खेत का मतलब मिट्टी, तो मिट्टी का स्वास्थ्य अच्छा होगा तो अपने आप वहाँ जो फसलें होंगी वो अच्छी होंगी, किसान भी अच्छा होगा, ठीक। तो सरकार इस दिशा में प्रयास कर रही है। भारतीय रेल वैकल्पिक ईंधन संगठन, ये भारतीय रेलवे के हरित ईंधन प्रभाग के द्वारा चलाया गया। कुल मिलाकर जानकारी ये है कि हरित ईंधन प्रभाग जो है भारतीय रेल का, इसने उत्तर रेलवे के सोनीपत जिंद सेक्शन पर हाइड्रोजन फ्यूल सेल आधारित ट्रेन को चलाने का टेंडर जारी किया है। ये क्या है, टेंडर है एक तरह का। और हाइड्रोजन एक बढ़िया ईंधन है, भविष्य का ईंधन है और काफ़ी ये ऊर्जा दक्ष होता है, अच्छा होता है, लेकिन महंगा होता है। अभी ये लागत प्रभावी नहीं है, इसकी सबसे बड़ी समस्या यही। हरियाणा साहित्य अकेडमी के द्वारा वर्ष 2021 यहाँ से हिंदी और हरियाणवी की विभिन्न विधाओं में 14 नए युवा श्रेष्ठ कृति पुरस्कार शुरू किए गए और इसके तहत विजेताओं को इकतीस हजार रुपये की पुरस्कार राशि दी जाएगी। युवा लेखक सम्मान पुरस्कार को भी बढ़ाकर अब 1 लाख कर दिया गया है, तो पुरस्कारों की राशियां बढ़ाई जाती हैं। फिलहाल यहाँ पर जो पुरस्कार की राशि बढ़ी है उसका नाम है युवा लेखक सम्मान पुरस्कार।
अभी तक हमने वन लाइनर फैक्ट देखे हैं, अभी पैराग्राफ वाला कुछ करंट अफेयर देख लेते हैं। तो यहाँ जो पहला पैराग्राफ है उसमें आपको ये बता दिया गया कि कैबिनेट ने हरियाणा एरोस्पेस और रक्षा उत्पादन नीति, ये जो पॉलिसी है ये कैसी है, हरियाणा एरोस्पेस रक्षा उत्पादन नीति 2022, इसको परमिट दे दिया है, मंजूरी दे दी। तो इसके बारे में थोड़ा जानना आवश्यक है कि इसमें कौन कौन से तथ्य हैं। देखिए, कैबिनेट ने इसको मंजूरी दी है, जिसका उद्देश्य क्या है, उद्देश्य ही सबसे महत्वपूर्ण होता है, विशेष रूप से वनडे एग्जाम में जहाँ पर सीमित मात्रा में पूछा जाता है। तो उद्देश्य है कम से कम एक अरब डॉलर के निवेश को आकर्षित करना, कम से कम एक अरब डॉलर का निवेश जो है उसको आकर्षित करना, और पाँच वर्षों में लगभग पच्चीस हज़ार लोगों लोग जो हैं उनके रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना, कम से कम पच्चीस हज़ार लोगों को रोजगार का अवसर देना, और राज्य को देश के अग्रणी एरोस्पेस और रक्षा विनिर्माण केंद्र के तौर पर स्थापित करना, ये सारे इसके टारगेट हैं। तो टारगेट ही मेन होता है, इतना तो आप देख ही लीजिएगा। बाकी और भी चीज़ें बताई गई हैं, जैसे कि ये जो पॉलिसी है इसमें ऑटो कंपोनेंट्स और ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग सेंटर सेक्टर जो है इसमें हरियाणा की अंतर्निहित ताकत का दोहन करने की परिकल्पना। ये ऑटोमोबाइल वाला जो सेक्टर है इसमें हरियाणा पहले से ही आगे, मतलब इस मामले में निर्माण और जो तमाम फैक्ट्रीज हैं इसके मामले में वो अग्रणी है। अब उसकी इसी पावर को यूटिलाइज करने का यहाँ पर्पज़ है। और देखिए नीति जो है ना, मतलब ये रक्षा उत्पादन नीति, ये हरियाणा में एक विश्व स्तरीय रख रखाव, मरम्मत और ओवरहॉल यानी एम आर ओ सुविधाएं बनाने की आवश्यकता को भी संबोधित करेगी, ये अच्छी बात है। और राज्य सरकार जो मौजूदा हवाई अड्डे हैं और हरियाणा में जितने भी नए स्थान हैं वहाँ पे नई सुविधाओं की स्थापना के प्रस्तावों को सुविधाजनक और प्रोत्साहित करेगी। मतलब ये अपनाने में आसान हो, पहली चीज़ तो यही है, तभी इसको आराम से लोगों के द्वारा एक्सेप्ट किया जा सकता है और प्रोत्साहन देगी। नीति एमएसएमई क्षेत्र के विकास और उसके व्यवसाय के विकास पर जोर देगी और इसके तहत एक नियामक से एमएसएमई के एक सूत्राधार के रूप में आदर्श बदलाव लाने की परिकल्पना, मतलब जो लघु और मध्यम उद्योग हैं उन स्तर पर भी ये अपना बढ़ावा देने का, मतलब उन्हें प्रोत्साहित करने का काम करेगी। यानी इस नीति से एक पंथ कई काज हो जाएंगे। और नीति के तहत दिए जाने वाले राजकोषीय प्रोत्साहनों में एक निश्चित अवधि के लिए शुद्ध एसजीएसटी, मतलब जो स्टेट लेवल का जीएसटी होता है उसकी प्रतिपूर्ति हो सकेगी, पूंजीगत पूंजीगत सब्सिडी ये यहाँ पर उपलब्ध हो सकेगी, रोजगार सृजन सब्सिडी, स्टाम्प शुल्क प्रतिपूर्ति और 10 वर्षों के लिए 100% बिजली शुल्क छूट, कितनी बड़ी छूट है, तो ये भी शामिल है। अब ये तो यही बात खत्म हो गई, इस पॉलिसी को हमने देखा और इसमें इतना अगर आप नहीं भी याद कर सकते हैं तो इसकी जो शुरुआती दो लाइन है और दो चार लाइन है और नीचे की जो दो लाइन है उसको आप दिमाग में रखिएगा, ये वाला कितनी इसमें सुविधाएं दी जा रही हैं, ठीक है, यहाँ से बन सकता है। और दूसरा यहाँ से बन सकता है कि ये जो नीति है इसका मेन उद्देश्य क्या है। आगे बढ़ते हैं, अगले फैक्ट को देखते हैं, यानी अगले पैराग्राफ को। पैंतीसवां सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला और ये 19 मार्च 2022 से आयोजित किया गया और ये फरीदाबाद में शुरू किया गया। मतलब इसका आयोजन कहाँ पे होता है, फरीदाबाद में होता है और 4 अप्रैल 2022 तक ये चला, मतलब चल चुका है। और इसमें हरियाणा के राज्यपाल यानी बंडारू दत्तात्रेय जी और हरियाणा के मुख्यमंत्री, नाम आप जानते ही हैं, इन्होंने हरियाणा के फरीदाबाद जिले में सूरजकुंड में ये प्रसिद्ध जो शिल्प मेला है इसका औपचारिक उद्घाटन किया। और इसका ये संस्करण नंबर कौन सा था, पैंतीसवां।
यह कार्यक्रम सूरजकुंड मेला प्राधिकरण और हरियाणा पर्यटन के द्वारा केंद्रीय पर्यटन, कपड़ा, संस्कृति और विदेश मंत्रालयों के, देखिए कौन कौन सी मिनिस्ट्री इसमें सहयोग कर रही थी उसे आप देखें तो केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय, कपड़ा मंत्रालय, संस्कृति और विदेश मंत्रालय, ये सब इसमें सपोर्ट कर रहे थे, तो इनके संयुक्त तत्वाधान से इसका आयोजन किया गया। और जम्मू कश्मीर इस मेले, मेले के लिए थीम स्टेट, ठीक, जम्मू कश्मीर राज्य इस मेले के लिए क्या है, थीम स्टेट है। और सूरजकुंड मेले में 30 से अधिक देशों ने भाग लिया, उज्बेकिस्तान इसमें भागीदार था। तो ये सब हमने देखा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिए विश्वविद्यालय शिखर सम्मेलन, मतलब विश्व विश्वविद्यालय शिखर सम्मेलन है ये, और ये 2021 का एडिशन है। तो भारत के उपराष्ट्रपति यानी श्री एम वेंकैया नायडू, इन्होंने मुख्य अतिथि के रूप में भागीदारी की और ये विश्व विश्वविद्यालय शिखर सम्मेलन इसका इनॉग्रेशन किया और इन्होंने संबोधित किया जो जनसमूह था उसको। केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान जी ये भी सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। आयोजन कहाँ पे हुआ था? देखिए इसमें ऊपर वाला जो डाटा है वो आपके काम का नहीं है कि किसने इसमें संबोधित किया, बस आप जो उपराष्ट्रपति हैं उनका नाम याद रख सकते हैं। ठीक, ये मुख्य अतिथि थे। अब इसमें जो मेन चीज़ है वो ये है, आयोजन कहाँ पे हुआ था? तो सोनीपत हरियाणा में स्थित ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी के सौजन्य से इसका उद्घाटन हुआ था, मतलब आयोजन किया गया था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न इसी टाइप की चीज़ों से बनते हैं। सत्तरवीं सीनियर नेशनल वॉलीबॉल चैंपियनशिप दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस बाईस का ये संस्करण है। आयोजन कहाँ पे हुआ? तो बीजू पटनायक इंडोर स्टेडियम, ये K I I T deemed to be university Bhubaneswar जो है वहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया। और इस चैंपियनशिप में हरियाणा की टीम ने भारतीय रेलवे को हरा दिया और पुरुष खिताब, मतलब पुरुष वर्ग का जो खिताब था वो अपने नाम कर लिया। इसी प्रकार से महिला वर्ग की टीम ने केरल की टीम को, मतलब केरल की महिला वर्ग में केरल की जो टीम है, यहाँ थोड़ा सा लिखने में दिक्कत है, ठीक है, केरल की जो महिला टीम है उसने भारतीय रेलवे को हराकर ट्रॉफी अपने नाम की थी। तो ये सीनियर नेशनल वॉलीबॉल चैंपियनशिप है और इसका जो संस्करण है वो 2021-22 का है। अब यहाँ देखिए चौथा खेलो इंडिया यूथ गेम्स, हालांकि इसकी चर्चा हमने पिछले जो वन लाइनर फैक्ट थे उसमें की है, लेकिन यहाँ पर एक साथ सारा डाटा दिया हुआ है ताकि आप इसे रिवाइज कर सकें। यहाँ से प्रश्न बनेगा। देखिए 4 जून से लेकर 13 जून 2022 तक खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन हरियाणा में किया, आ, मतलब किया गया, ये किया जा चुका है, चूंकि यहाँ पे जाएगा लिखा हुआ है तो इससे आप भविष्य की चिंता मत करिएगा। और ये एक फैक्ट है। अब देखिए यहाँ पर इसके शुभंकर इत्यादि की बात की गई तो वहाँ तो हमने ये देख लिया था कि शुभंकर धाकड़ है, लेकिन धाकड़ है क्या? तो जया नाम का काला हिरन और विजय नाम का बाघ, ठीक, जया नाम का काला हिरन और विजय नाम का बाघ, ये खेलो इंडिया यूथ गेम्स के शुभंकर हैं। तो ये तो इसका एक मोटा जो मस्कट है वो बता दिया गया। अभी देखो खेलो इंडिया, यहाँ आप देख रहे हैं खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021, इसके लिए हरियाणा के शुभंकर का नाम क्या है, मतलब हरियाणा राज्य का जो शुभंकर है उसका नाम है धाकड़। और धाकड़ एक बोवियन है, मतलब गाय की शक्ल का मस्कट है। अब इसके बाद आप देखें 7 मई 2022 को केंद्रीय युवा कार्यक्रम और खेल मंत्री श्री अनुराग ठाकुर जी ने पंचकूला जो हरियाणा का है वहां पे इंद्रधनुष सभागार में खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 के प्रतीक चिन्ह, गीत, जर्सी, शुभंकर, इन सब का उद्घाटन किया। तो ये एक बड़ी चीज़ है।
और पांच पारंपरिक खेल जिसमें कि गतका है, कलारीपट्टू है, थांगता है, मलखम्ब है और योगासन है, ये आगामी खेलो इंडिया यूथ गेम्स, मतलब जो ये यूथ गेम्स हुए इनमें हिस्सा होंगे, मतलब ये मुख्य भागीदार होंगे। कौन कौन से खेल शामिल किए गए हैं उनका नाम दिया है। और पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022-23 का आयोजन ये कहाँ पे होगा, तो इसका जो लोकेशन है वो भोपाल में, यानी मध्य प्रदेश में। और इसकी उम्र सीमा ये है कि सत्रह साल से कम उम्र के जो उम्मीदवार हैं वो इसमें हिस्सा ले सकते हैं। ठीक है, यहाँ आप देख रहे हैं। अब देखिए खेलो इंडिया इंडिया यूथ गेम्स का मुख्य उद्देश्य भारत के युवाओं को विभिन्न खेलों के आयोजन में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करना है और खेलों का ढांचा मजबूत करना है, क्योंकि जनसंख्या के मामले में और युवा आबादी के मामले में हम भले ही टॉप कर रहे हों, लेकिन ओलंपिक में पदक तालिका जो है उसमें एकदम नीचे वाली पोजीशन हमारी आ जाती है। मतलब जैसी जनसंख्या और जैसा सामर्थ्य हमारा है उसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो शर्मनाक प्रदर्शन होता है इसमें। आ, मतलब ये कड़वी हकीकत है लेकिन सत्य है। तो ऐसे स्थिति में जो सक्षम राज्य हैं, मतलब जो राज्य सरकारें जागरूक हैं, वो इस दिशा में प्रयास कर रही हैं और इनफैक्ट सारी राज्य सरकारें ये कोशिश कर रही हैं कि कम से कम जो राज्य स्तरीय प्रदर्शन है वो सुधरे, जिससे कि देश का प्रदर्शन अपने आप सुधरेगा। अब यहाँ देखें, खेलो इंडिया यूथ गेम्स के पहले संस्करण का उद्घाटन इकतीस जनवरी 2018 को किया गया था, पीएम मतलब नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया था। और 2019 में खेलो इंडिया स्कूल गेम्स का नाम बदल के यूथ गेम्स कर दिया गया। पहले इसका नाम क्या था, स्कूल गेम्स था, अभी यूथ गेम्स कर दिया गया। तो ये इसका पूरा डाटा है, कम से कम इतनी जानकारियाँ आपके पास होनी चाहिए। अब देखिए आगे की चीज़ों को, तो एकमात्र फैक्ट और बचा है, मतलब ये हेडिंग है, भारतीय सेना को ये पहली महिला लड़ाकू एविएटर मिली है। इनका भी जो डाटा है, मतलब इनकी भी जो इन्फॉर्मेशन है हमने शुरुआत में देख ली है पॉइंट्स में, यहाँ उसका थोड़ा सा डिटेल दिया हुआ है। तो इनका नाम अभिलाषा बराक है और ये रोहतक जिले की रहने वाली हैं। इन्होंने अपना प्रशिक्षण सफलतापूर्वक कंप्लीट किया और एक लड़ाकू विमान वाहक के रूप में सेना उड्डयन कोर में ये शामिल हो गई हैं और इस प्रकार की ये पहली वुमेन ऑफिसर, ये बड़ी चीज़ है। ध्रुव एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर चलाने वाली दो हज़ार बहत्तर आर्मी एविएशन स्क्वाड्रन की दूसरी उड़ान के लिए इन्हें नियुक्त किया गया है और इन्हें 2018 में अधिकारी प्रशिक्षण अकेडमी चेन्नई से भारतीय सेना में शामिल किया। तो ये सारे तथ्य हैं जो कि इनके बारे में जानकारी देते हैं और यहीं पर ये करंट अफेयर का डाटा खत्म होता है। इसमें इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।